आज हम देखेंगे कि मार्केट का जो फॉल है वो कंटिन्यू क्यों हो रहा है, उसके पीछे न्यूज़ क्या चल रही है और मार्केट का फॉल कहां तक रुक सकता है, ये हम समझने की कोशिश करेंगे टेक्निकल चार्ट के हेल्प से। नमस्कार, मैं अजीत सिंह स्वागत करता हूं आपके चैनल Thakur Capital में। अगर देखें तो जो यूएस यील्ड है वो बढ़ी हुई है, मतलब लोग जो पैसे हैं वो अब अगर एफडी में रखें तो उनको अच्छे रिटर्न्स मिलेंगे जो अभी तक उनको जीरो मिल रहा था। और इंडिया में भी 23 मंथ का जो इंटरेस्ट है वो भी 6.44 के नजदीक में बढ़ा हुआ है, मतलब जो अब तक पाँच साढ़े पाँच परसेंट का इंटरेस्ट मिल रहा था, अब बॉन्ड्स में वो साढ़े छह परसेंट तक मिल सकते हैं जिस तरीके से इंटरेस्ट रेट बढ़ रहा है। बाद में जो फेड, फेड का जो मीटिंग है, फेड ने ऑलरेडी अनाउंस कर दिया था कि अब वो ज्यादा पैसे प्रिंट नहीं करेंगे, मार्केट में ऑलरेडी जो लिक्विडिटी है उसको खत्म करेंगे और धीरे-धीरे वो इंटरेस्ट रेट बढ़ाएंगे। और एक अभी वापस एक फेड, फेड का जिस तरीके से मीटिंग है उसमें ऐसा एक अनुमान है कि वापस फेड अपने रेट ऑफ इंटरेस्ट बढ़ाएगा, और अगर रेट ऑफ इंटरेस्ट बढ़ाएगा तो मार्केट में पैसा महंगा होगा, तो जो कॉर्पोरेट्स हैं उनको पैसे मिलने में एक जो इंटरेस्ट बर्डन है वो बढ़ेगा और इजीली पैसा अवेलेबल नहीं होगा। ये सब चीज का फियर मार्केट को कंटिन्यू डाउन ट्रेंड में रखा हुआ है और मार्केट इस प्राइस को डिस्काउंट करने की कोशिश कर रहा है। अब देखें तो मार्केट कहां तक जा सकता है ये हम लोग समझेंगे। और मार्केट कंटिन्यू काफी नीचे तक आ चुका है और जैसे, जैसे कि थर्ड क्वार्टर के जो रिजल्ट आ रहे हैं उनकी अर्निंग सपोर्ट कर रही है मार्केट को। मतलब देखें तो जितनी भी कंपनीज हैं वो अच्छा प्रॉफिट रिपोर्ट कर रही हैं, उस प्रॉफिट से ऐसा लगता नहीं है कि कोविड का या कोई फॉल हमको देखने मिलेगा, मगर जो आगे जो इंटरेस्ट रेट बढ़ जाएंगे और उससे जो पैसा महंगा होगा कॉर्पोरेट्स के लिए, बैंक्स को देने में दिक्कत आएगी, उस, उस न्यूज को मार्केट एक डिस्काउंट करता हुआ जा रहा है, मतलब उस न्यूज को पहले से ही ऑब्जर्व करता हुआ जा रहा है। जो करंट अर्निंग है वो बढ़िया है, हर कंपनी हर बैंक अच्छा प्रॉफिट रिपोर्ट कर रही है, वो बजाज फाइनेंस हो, आईसीआईसीआई बैंक हो, एचडीएफसी बैंक हो, बढ़िया प्रॉफिट रिपोर्ट कर रही है। फिर भी मार्केट नीचे गिर रहा है, क्यों? क्योंकि मार्केट की जो फ्यूचर अर्निंग है, मार्केट एक फ्यूचर अर्निंग पे काम करता है और उनको ऐसा लगता है कि जो फ्यूचर अर्निंग है वहां पे दिक्कत होगी और उस, उस प्राइस को मार्केट डिस्काउंट करता हुआ दिख रहा है। अब हम समझते हैं टेक्निकल चार्ट की हेल्प से कि मार्केट कहां जा सकता है। तो सबसे पहले आज हम एक बड़े टाइम फ्रेम से स्टार्ट करेंगे। बड़े टाइम फ्रेम की बात करें तो मंथली, मंथली देखें तो किस तरीके से इन्वर्टेड हैमर, ये जो कैंडल है इसको इन्वर्टेड हैमर इसीलिए कहते हैं कि बायर बहुत अच्छी तरीके से जनवरी मंथ में मार्केट को ऊपर लेके गए थे, मगर सेलर एग्रेसिव है और उन्होंने मार्केट को नीचे की तरफ दबाया है। मतलब जो हाई है वो 18,300 था और अभी का जो प्राइस है वो 17,150। तो हम लोग ये देख सकते हैं कि मार्केट को सेलर्स ने ऊपर से सेलिंग प्रेशर बनाया और मार्केट वहां से साढ़े ग्यारह सौ, ग्यारह सौ पॉइंट नीचे है। बात करें अभी वीकली चार्ट्स की, तो आज पहला ट्रेडिंग वीक था, पहला मंडे का दिन, और यहां पे देखें तो मंडे के दिन ही Market में 468 पॉइंट की गिरावट रही और 2.66 परसेंट हम लोग इस कैंडल की बात कर रहे हैं 2.66 परसेंट मार्केट डाउन रहा। अब यहाँ पे एक रिट्रेसमेंट की अगर हम लोग बात करें कि रिट्रेसमेंट हमको क्या देखने मिल रहा है, तो हम लोग एक Fibonacci Retracement की बात करें तो एक बढ़िया रिट्रेसमेंट हमको देखने मिला। देखें तो एक 0.618 परसेंट के नज़दीक में मार्केट ने आज एक क्लोजिंग दी है, हम लोग ये चेक कर सकते हैं क्लोजिंग बेसिस पे। और अगर ये क्लोजिंग अगर मार्केट सस्टेन करता है तो हम लोग ये देख सकते हैं कि मार्केट में थोड़ा सा यहाँ रिकवरी हो सकती है। हमने ये बात की वीकली चार्ट्स पे, डेली चार्ट पे भी सेम यही एक पैटर्न बनता हुआ दिख रहा है। जो लो बनाया था 16,400 लेवल का, उस लेवल से जो 18,600 का लेवल है वहां से 0.618 परसेंट मतलब बराबर फिबोनाची गोल्डन रेशो का रिट्रेसमेंट लेता हुआ हमको निफ्टी दिख रहा है। अब बात करें हम लोग आर्ली कैंडल्स पे, तो आर्ली कैंडल्स पे कंटिन्यू एक डाउन ट्रेंड है, शार्प फॉल देखने हमको मिला। अब बात करें हम लोग बैंक निफ्टी की कि बैंक निफ्टी क्या कर रहा है, और बैंक निफ्टी में एक टाइम हमने देखा तो बैंक निफ्टी काफ़ी नीचे जा चुका था। हम लोग बड़े टाइम फ्रेम पे बात करेंगे बैंक निफ्टी में भी, तो बात करें मंथली चार्ट पे तो एक हायर लो स्टैब्लिश करता हुआ हमको दिख रहा है, हम लोग ये देख सकते हैं। और इस मंथ में अभी तक 4 परसेंट बैंक निफ्टी प्लस है, मतलब बैंक निफ्टी में कंपेयर टू निफ्टी हमको स्ट्रेंथ दिख रहा है। बात करें हम लोग निफ्टी की, तो निफ्टी मंथली कैंडल पे 1.18 परसेंट माइनस है और बैंक निफ्टी वहीं मंथली कैंडल पे 4 परसेंट प्लस है। तो हम लोग ये देखें मंथली बेसिस पे बैंक निफ्टी में ज़्यादा स्ट्रांगनेस, ज़्यादा सपोर्ट देखने देखने के लिए हमको मिल रहा है। बात करें वीकली चार्ट्स की, तो वीकली चार्ट्स की बात करें तो बहुत ज़्यादा आज हमको बैंक निफ्टी में गिरावट नहीं देखने मिली। निफ्टी की बात करें तो निफ्टी 2.66 परसेंट गिरा और वहीं बैंक निफ्टी 1.67 परसेंट गिरा। तो मतलब बैंक निफ्टी का जो गिरावट है वो ज़्यादा नहीं है कंपेयर करें हम लोग निफ्टी के साथ। और यहाँ से एक रिट्रेसमेंट की लेवल की भी बात करें तो जो बैंक निफ्टी का रिट्रेसमेंट भी बहुत ही कम रहा, सिर्फ 50 परसेंट बैंक निफ्टी ने रिट्रेस किया है। आज पहला ट्रेडिंग वीक था मंडे के दिन, जहां पे हमको बैंक निफ्टी में 626 पॉइंट की गिरावट देखने के लिए मिली और 50 परसेंट का रिट्रेसमेंट लेता हुआ हमको बैंक निफ्टी दिखा। और बैंक निफ्टी ने नीचे के लेवल से एक काफ़ी अच्छी काफ़ी अच्छी बाइंग भी हमको देखने के लिए मिली है। अब बात करते हैं हम लोग ईएमएस पे, तो देखें तो 50 ईएमए के नीचे आ चुका है निफ्टी, जो एक कंसर्न का साइन है। 5 EMA, 13 EMA, 20 EMA, हर ईएमए के नीचे आ चुका है वीक मंथ डेली चार्ट पे। वीकली चार्ट्स की बात करें तो 13 EMA, 20 EMA, 5 EMA हर ईएमए के नीचे है। और बात करें अगर हम लोग मंथली चार्ट की, तो मंथली चार्ट में अब तक 5 ईएमए के ऊपर सस्टेन कर रहा है निफ्टी, जो एक अच्छा संकेत है। अब बात करें हम लोग बैंक निफ्टी की, कि बैंक निफ्टी में क्या लग रहा है। और बैंक निफ्टी की बात करें तो बैंक निफ्टी 50 एमए के नीचे आ चुका है, यहाँ पे देखने के लिए हमको मिल रहा है। 13 EMA, 20 EMA, हर ईएमए के ऊपर है, माफ करना नीचे है। बात करें हमको वीकली चार्ट की तो वीकली चार्ट में भी हर ईएमए के नीचे आ जा चुका है प्राइस। देखिए तो 5 EMA, 13 EMA, 20 EMA, जो ईएमएस है वो बहुत इंपॉर्टेंट होते हैं। ईएमएस क्या होते हैं? एक एवरेज होता है, जो प्राइस चल रही है उसका 13 दिन का एवरेज, 50 दिन का एवरेज, अगर वहां के नज़दीक में प्राइस जाता है तो हम उसको एक मानते हैं कि वहां से अगर वो नीचे जाता है तो एक नेगेटिव चीज़ है। यहाँ पे देखें तो बैंक निफ्टी मंथली चार्ट पे 5 में के अभी भी ऊपर है। बात करें अगर हम लोग RSI की तो RSI 61 है मंथली बेसिस पे, बैंक निफ्टी का जो अच्छा संकेत है। बात करें हम लोग वीकली चार्ट पे तो ये 51 है और डेली चार्ट की बात करें तो डेली चार्ट पे ये 45 है, मतलब अब ये 40 के नीचे नहीं गया है। तो हम लोग ये देखें तो ओवरऑल निफ्टी और बैंक निफ्टी दोनों नेगेटिविटी शो कर रहे हैं। हम लोग ने डिस्कस किया कि क्या इसके पीछे न्यूज़ है और चार्ट में हम लोगों ने समझने की कोशिश की कि जिस, जिस लेवल पे आज निफ्टी बैंक निफ्टी सस्टेन कर रहे हैं, ऐसा ज़्यादा चांस है, प्रोबेबिलिटी है कि यहाँ से Nifty bank Nifty up trending move ले सकते हैं। अब कौन से stocks में हमको अपॉर्चुनिटी देखनी चाहिए? Asian Paint, Bajaj Finance, ICICI Bank, SBI, ये सब शेयर्स अच्छे दिख रहे हैं इस लेवल पे। बैंकिंग के शेयर्स काफ़ी बढ़िया लग रहे हैं। अब बात करते हैं हम लोग एनएसई की साइड पे क्या रहा आज Market. Market में आज बहुत तगड़ी गिरावट रही, 468 पॉइंट निफ्टी माइनस रहा, 2.66%। सिर्फ दो कंपनियां प्लस रही और 48 कंपनियां माइनस रही। बर्नल शेयर्स में सिप्ला और ओएनजीसी रहे। ग्रीनल शेयर्स में JSW steel, Bajaj finance, Tata steel, Grasim, Hindalco, ये छः छः सात सात परसेंट, पाँच पाँच परसेंट गिरे हैं। और मोस्ट एक्टिव शेयर्स अगर हम लोग देखें तो रिलायंस इंडस्ट्री का रिजल्ट था, काफ़ी बढ़िया रिजल्ट शो करने के बाद भी आज हम लोग को रिलायंस इंडस्ट्री में गिरावट देखने मिली, आईसीआईसीआई बैंक में गिरावट देखने मिली, बजाज फाइनेंस, जोमैटो, इन्फोसिस में सबसे ज़्यादा क्वांटिटी ट्रेड हुई है, वैल्यू की ट्रेड हुई है। और क्वांटिटी ट्रेड अगर कहें तो Idea, Yes Bank, JP Power, Zomato में आप सबसे ज़्यादा क्वांटिटी ट्रेड हुई है। देखें तो जितने भी स्टार्टअप्स थे जैसे कि जोमैटो, नायका, पेटीएम, वो अपने 52 वीक लो के नज़दीक में ट्रेड करते हुए दिख रहे हैं। और एफआईएस की भी कंटिन्यू हमको यहाँ से सेलिंग प्रेशर देखने के लिए मिल रहा है। जिस तरीके का बजट है नेक्स्ट मंथ में, यहाँ पे बजट में भी, बजट में भी किस तरीके का मूवमेंट होगा और कौन-कौन से stocks बजट में हमको वॉच करने चाहिए, देखने चाहिए, जरूर आप कमेंट करना, तो वो भी हम लोग कवर करेंगे। अगर हम आपको stock market के बारे में थोड़ा सा भी कुछ बता पा रहे हैं, कुछ समझा पा रहे हैं, तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, शेयर करें ये वीडियो को अपने फ्रेंड और रिलेटिव के साथ कि वो भी stock market के मूवमेंट को बेहतर तरीके से समझ सकें। नमस्कार, धन्यवाद।